तो कंपटीशन के इस होड़ में समय बहुत कम है। पड़ोसी ने क्या नंबर लाया ये सोच कर दंग है, कैसे हो उससे बेहतर ये सोचकर आंखें नम है। अरे क्यों भटक रहे हो इधर उधर, हम हैं तो फिर क्या गम है। तो जी बिल्कुल, जब तक हम हैं आप लोगों को उर्दू में एक परसेंट भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों को मालूम होगा कि हर साल मैं हर सेशन में उर्दू की ज़बरदस्त तैयारी करवाती हूँ और इनफैक्ट मैं आप लोगों को यहाँ पर बता दूँ कि पिछले साल, पिछले सेशन में मैं जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ट्वेल्थ वाले को कराई थी, उसी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था और लगभग स्टूडेंट ने हमें कमेंट करके बताया था अपना रिजल्ट कि उनका उर्दू में 99, किसी का 99 परसेंट, किसी का 98, किसी का 93, किसी का 97, मतलब सभी स्टूडेंट का 90 से ऊपर ही आया था, 90 से ऊपर मार्क्स। तो सोच सकते हैं कि मैं कितना इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराती हूँ। तो फाइनली इस सेशन में भी ट्वेल्थ क्लास वाले स्टूडेंट के लिए मैं लेकर आ गई हूँ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज़। जी आज से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का चैप्टर वाइज सीरीज़। सबसे पहले तो मैं बैठ कर देखी कि कौन कौन से क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोग के चैप्टर वन से एग्जाम में पूछे जाते हैं और कौन कौन से क्वेश्चन पूछने की संभावना है। फिर सभी को एक जगह इकट्ठा की, फिर निचोड़ निकाल कर मोस्ट इंपॉर्टेंट और जितना भी चैप्टर वन से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता था वो सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को मैं तैयार की हूँ, जो कि आज के इस वीडियो में कराने वाली हूँ। ठीक, और इसी तरह आप लोगों को चैप्टर वाइज सभी चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा। तो इस सीरीज़ के किसी भी वीडियो को आप लोगों को देखना नहीं भूलना है, एक भी वीडियो मिस नहीं करना है। अगर आप लोग इस सीरीज़ के सभी वीडियो को देख लेते हैं, समझ जाते हैं, तो मुझे लगता है कि आप लोग रूठेंगे नहीं, क्योंकि एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन छूटेगा ही नहीं, छूटेगा ही नहीं आप लोग के एग्जाम में, तो रूठेंगे क्यों। तो चलिए फटाफट चैप्टर वन का जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं तैयार की हूँ उसको हम लोग फटाफट कर लेते हैं। मेरे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर देने से पहले आप लोग खुद उस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा और फिर मैं तो आप लोग को बताऊंगी और फिर आप अपना आंसर और मेरे से मिलाइएगा और आप हमें लास्ट में स्कोर बताइएगा कि आप लोग का कितना स्कोर आया। इससे आप लोग को मालूम भी चल जाएगा कि आप लोग कितना पढ़ाई किए हैं। ठीक, तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मात्र, मैं आप लोगों के लिए इतना ज़्यादा मेहनत करती हूँ तो आप मेरे लिए एक छोटा सा तो काम कर ही सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चारों तरफ शेयर कर दीजिए फटाफट, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दें। ठीक, और जो लोग मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं ना, तो मेरी वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ठीक, और बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो अब चलिए फटाफट वीडियो की शुरुआत करते हैं। सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा और उसको याद भी कर लीजिएगा। ठीक, तो चलिए।
हाँ, तो यहाँ से आप लोग का सवाल स्टार्ट हो रहा है। देखिए, सबसे पहला सवाल है कि उर्दू खाका निगारी का आगाज़ बाकायदा किससे हुआ, यानी कि उर्दू उर्दू खाका निगारी, खाका लिखने की शुरुआत जो है ना किससे हुआ। ऑप्शन ए में है ख्वाजा हसन निज़ामी, बी में है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग, सी में है वज़ीर आगा और डी में है जिलानी बानो। तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए, मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ कि उर्दू खाका निगारी की शुरुआत मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग से माना जाता है, यानी कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number B, Mirza Farhatullah Baig, इन्हीं से माना जाता है। मतलब यही पहले खाका निगार है जिन्होंने पहला खाका लिखा। और पहला खाका का क्या नाम है, nazirahmadkikahani, डॉक्टर nazirahmadkikahani, कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, ठीक है। तो ये आप लोगों को मालूम होगा क्योंकि ये सारा चीज़ मैं आप लोगों को जब चैप्टर वन पढ़ा रही थी, चैप्टर वन का क्या नाम है आप लोगों का, nazirahmadkikahani, ठीक है। तो वो सारा चीज़ जो है ना ये मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के बारे में, ठीक है, और पूरा चैप्टर पढ़ाई थी, तो वहाँ पर मैं आप लोग को हर एक चीज़ बता चुकी हूँ, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए एकदम आसान लगेगा अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो, ठीक। अब देखिए दूसरा सवाल है कि उर्दू का पहला बाज़ाब्ता खाका कौन सा है। ऑप्शन ए में है नाम देवमाली, बी में है कुंदन, सी में है शीश महल और डी में है डॉक्टर nazirahmadkikahani। तो अभी मैं आप लोग को क्या बताई, उर्दू का पहला खाका कौन सा है, वो है डॉक्टर nazirahmadkikahani, कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, जिसको मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने लिखा था, ठीक है। तो यहाँ पर तो दो ठो सवाल इसी तरह आप लोग को समझ में आ गया होगा क्योंकि आप लोग पहले से ही जानते हैं। तीसरा सवाल है उर्दू का पहला खाका निगार कौन है। तो अभी मैं आप लोग को क्या बताई, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। तो ये ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो गया। आगे बढ़िए फटाफट, क्वेश्चन नंबर फोर है कि nazirahmad Farhatullah bag के कौन थे। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि nazirahmad जो है ना वो फ़रहतुल्लाह बेग के कौन थे। ऑप्शन ए में है शागिर्द यानी कि स्टूडेंट, बी में है उस्ताद यानी कि टीचर, सी में है वालिद यानी कि पिताजी और डी में है चाचा यानी कि अंकल। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। nazirahmad जो है ना वो फ़रहतुल्लाह बेग के उस्ताद यानी कि टीचर थे, याद रखिएगा। तो इस तरह से यहाँ पर सवाल घुमा कर भी पूछ सकता है, यहाँ पर सवाल इस तरह से भी पूछ सकता है कि फ़रहतुल्लाह बेग nazirahmad के क्या थे। तो उस वक्त जो है ना ऑप्शन नंबर ए सही होगा, शागिर्द। याद रखिएगा nazirahmad और फ़रहतुल्लाह बेग ये दोनों टीचर और स्टूडेंट रहते हैं। nazirahmad जो है ना फ़रहतुल्लाह बेग के टीचर और फ़रहतुल्लाह बेग nazirahmad के स्टूडेंट यानी कि शागिर्द रहते हैं, याद रखिएगा। तो दोनों तरह से किसी भी तरह से क्वेश्चन पूछे आप लोगों को सबसे पहले क्वेश्चन को समझना है कि क्या किससे पूछ रहा है। nazirahmad Farhatullah bag के कौन थे, तो ये तब हो जाएगा उस्ताद यानी कि टीचर। लेकिन अगर इस तरह से पूछता है कि फ़रहतुल्लाह बेग nazirahmad के कौन थे, तब हो जाएगा शागिर्द, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि फ़रहतुल्लाह बेग के साथ मदरसे में कौन था। तो आप लोगों को मालूम होगा, चैप्टर पढ़े हैं आप लोग। ऑप्शन नंबर बताइए तो ऑप्शन ए में है मिस्टर रज़ा, बी में है मियाँ दानी, सी में है आ, मिस्टर मुबीन और डी में है मियाँ सानी। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
फ़रतुल्लाह बेग के साथ मदरसे में जाते थे मियाँदानी। Option number B is your right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि नज़ीर अहमद का ताल्लुक़ किस सिन्फ से है? नज़ीर अहमद का ताल्लुक़ किस सिन्फ, किस कैटेगरी से है? नाविल से कि अफसाना से कि खाका से कि नज़्म से? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, क्या? नाविल। ठीक है, अब आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ फटाफट, एक मिनट। हाँ देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन है कि बेग की पैदाइश कब हुई, यानी कि मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग की पैदाइश कब हुई? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, अगस्त अट्ठारह सौ पचासी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है कि बेग की पैदाइश कहाँ हुई, यानी कि मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग की पैदाइश कहाँ हुई, ठीक, उनका जन्म कहाँ हुआ? तो ऑप्शन ए में है चूड़ी वलान दिल्ली, बी में है हैदराबाद, सी में है मर्दुम खेज बस्ती और डी में है सरगोधा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, फटाफट आप लोग हमें कमेंट में बताएं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, चूड़ी वलान दिल्ली। ठीक है, आगे बढ़िए फटाफट। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि फ़रतुल्लाह बेग के वालिदा का नाम क्या था, यानी कि फ़रतुल्लाह बेग, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग के वालिदा यानी कि उनकी माँ का नाम क्या था। ऑप्शन ए में है हुस्न जहाँ बेगम, बी में है मुशर्रफ जहाँ बेगम, सी में है सरवरी जहाँ बेगम, डी में है मुमताज़ जहाँ बेगम। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Musharraf Jahan Begum, Farhatullah Baig की वालिदा यानी कि माँ का नाम था। ठीक, आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस कि बेग के वालिद का नाम क्या था, यानी कि मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग के पिताजी का क्या नाम था। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option number C, Mirza Hashmatullah Baig, याद रखिएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फटाफट, एक मिनट। हाँ, क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि फ़रतुल्लाह बेग के फ़रतुल्लाह बेग किस मौलवी से कलाम पाक पढ़ा। यहाँ पर पूछा जा रहा है क्वेश्चन कि फ़रतुल्लाह बेग जो है ना वो किस मौलवी से कुरान शरीफ पढ़े थे। देखिए ऑप्शन ए में है सैयद वलीउल्लाह, बी में है कमरुद्दीन, सी में है अल्लामा इकबाल, डी में है शाह आलम शानी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, कमरुद्दीन। मौलवी कमरुद्दीन से फ़रतुल्लाह बेग जो है ना कुरान शरीफ पढ़े थे, याद रखिएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि उन्नीस सौ बयालीस में बेग किस ओहदे से सबकदोश हुए, यानी कि उन्नीस सौ बयालीस में मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग किस पोस्ट से रिटायर कर गए। ऑप्शन ए में है मुतरजिम, बी में है मुअल्लिम, सी में है इंस्पेक्टिंग अफसर और डी में है प्रोफेसर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा, मैं आप लोगों को बता दूं, ऑप्शन नंबर सी, इंस्पेक्टिंग अफसर। ठीक, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि बेग की शादी कब और किससे हुई। ये अलग अलग भी पूछ सकता है कि बेग की शादी कब हुई, ठीक, और हो सकता है कि सिर्फ उसमें सन दिया रहे, ठीक, या फिर इस तरह से भी पूछ सकता है कि बेग की शादी किससे हुई और ऑप्शन में सिर्फ नाम दिया रहे। तो मैं दोनों को मिक्स करके लिख दी हूँ कि बेग की शादी कब और किससे हुई, दोनों एक साथ क्वेश्चन बना दी हूँ। ठीक है, तो देखिए ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ आठ हमीदा सुल्ताना, बी में है उन्नीस सौ आठ नसीमा सुल्ताना, सी में है उन्नीस सौ नौ नसीमा सुल्ताना और डी में है उन्नीस सौ नौ ईस्वी हमीदा सुल्ताना।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ आठ नसीमा सुल्ताना से जो है ना मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की शादी हुई थी। कब? उन्नीस सौ आठ में। ठीक, आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि बेग के उस रिसाला का नाम क्या है जो जुलाई उन्नीस सौ सत्ताईस में तबाह हुआ? यानी कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के उस पत्रिका का नाम क्या है जो कि जुलाई उन्नीस सौ सत्ताईस में प्रकाशित हुआ? ऑप्शन ए में है उर्दू, बी में है मज़ामीन फ़रहत, सी में है दीवान यकीन और डी में है दास्तान, मेरी दास्तान। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का? फटाफट आप लोग हमें बताएं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Urdu. Urdu नाम का पत्रिका जो है रिसाला वो जुलाई उन्नीस सौ सत्ताईस में तबाह हुआ। ठीक, आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इनमें कौन बेग की तहरीर नहीं है? यहाँ पर आप लोग को बताना है कि इनमें से कौन सा जो है ना बेग का लिखा हुआ नहीं है। ठीक है, बेग का क्रिएशन नहीं है, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग का लिखा हुआ नहीं है। ऑप्शन ए में है फूलों वालों की सैर, बी में है रोज़नामचे, सी में है दिल, दिल्ली की एक यादगार मुशायरा और डी में है दीवान यकीन। तो आप लोग को बताना है कि इनमें से कौन है जो कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के द्वारा नहीं लिखा गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर बी रोज़नामचे। बाकी ये तीन चीज़ें जो है ना, ये तीन चीज़ें वो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग लिखे थे, लेकिन बी रोज़नामचे जो है ना मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग द्वारा नहीं लिखा गया है। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, बेग का मज़ामीन, मज़ामीन फ़रहत कितने जिल्दों में तबाह हुआ? बेग का जो मज़ामीन था ऐसे निबंध जिसका क्या नाम था मज़ामीन फ़रहत, वो कितने जिल्दों में प्रकाशित हुआ? ऑप्शन ए में है सिक्स, बी में है फाइव, सी में है सेवन और डी में है नाइन। आप लोग को बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर सी, सात जिल्दों में प्रकाशित हुआ था। आगे बढ़िए, दर्ज ज़ैल में कौन बेग की शायर, बेग की शायरी नहीं है? यहाँ पर आप लोग को बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा जो ऑप्शन है, यानी कि कौन सी शायरी जो है ना मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के द्वारा नहीं लिखी गई है। देखिए ऑप्शन ए में है इंशा, बी में है दीवान नज़ीर, सी में है जहाज़ रानी, डी में है मेरी शायरी। तो बताइए फटाफट इसमें कौन जो है ना मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के द्वारा लिखा गया शायरी नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर होगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जहाज़ रानी। ठीक, आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर एटीन, बेग का ख़ानदान दिल्ली से हिजरत करके कहाँ गया? बेग का ख़ानदान, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग का ख़ानदान जो है ना दिल्ली से माइग्रेशन करके, दिल्ली को छोड़ करके कहाँ चले गए? ऑप्शन ए में है बदख्शां, बी में है हैदराबाद, सी में है लाहौर और डी में है मुजफ्फरपुर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर बी हैदराबाद।
अब देखिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19 कि फ़रहत के दादा का नाम क्या था। फ़रहतुल्लाह बेग के दादा का नाम बताना है। देखिए ऑप्शन ए में है अफजल बेग, बी में है मिर्ज़ा हशमतुल्लाह बेग, सी में है मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग, डी में है कमरुद्दीन बेग। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option number C Mirza Abdullah Beg. ठीक, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फ़रहत के जद अमजद बदख्शां से तर्क वतन करके कहाँ गए? फ़रहत के जो दादा परदादा थे वो बदख्शां से, परदादा जो थे वो बदख्शां से तर्क वतन करके कहाँ चले गए थे? ऑप्शन ए है हिंदुस्तान, बी में है पाकिस्तान, सी में है ईरान और डी में है चीन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए हिंदुस्तान। बदख्शां से तर्क वतन करके यानी कि बदख्शां को छोड़ करके हिंदुस्तान चले आए थे लोग। ठीक है, आगे बढ़िए। बेग तलाश मुआश के सिलसिले में कहाँ गए थे? मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग जो है ना वो नौकरी की तलाश के सिलसिले में कहाँ गए थे? ऑप्शन ए में है हैदराबाद, बी में है दक्कन, सी में है दिल्ली और डी में है दरभंगा। तो इसका राइट आंसर होगा option number A Hyderabad is your right answer. Question number 22 है कि फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी किस बच किस बजे, एक मिनट, किस बजे नहीं कितने बजे, यहाँ पर थोड़ा एक मिनट साफ दिखाई नहीं दे रहा है, कितने बजे, हाँ देखिए फिर से मैं पढ़ दे रही हूँ क्वेश्चन कि फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी कितने बजे मदरसा से आए। ठीक, ऑप्शन ए में है डेढ़ बजे, बी में है ग्यारह बजे, सी में है साढ़े ग्यारह बजे और डी में है दो बजे। तो ये आप लोगों के बुक में चैप्टर के शुरुआत में ही लिखा गया है कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और जो मियादानी है वो मदरसा से पढ़ करके साढ़े ग्यारह बजे आए थे। ठीक, तो option number C is your right answer. अगला सवाल है कि किस अरबी शायर से मुताल्लिक़ सबक पढ़ाने के दौरान मियाँ रज़ा की छुट्टी हुई। और देखिए ऑप्शन ए में है nazirahmad, बी में है मुतनब्बा, सी में है बानो, डी में है निज़ामी। ये बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है। जब मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ा रही थी ना तब मैं ये मतलब आप लोग को इम्पॉर्टेंट करके बताई थी कि याद रखिएगा ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है। और देखिए यहाँ पर ऑब्जेक्टिव में उठा भी लिया गया है कि किस अरबी शायर से मुतालिक, यानी कि कौन से वो अरबी शायर थे जिसका सबक पढ़ाने के दौरान मिस्टर रज़ा की छुट्टी हो गई। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है ना वो है ऑप्शन नंबर बी मुतनब्बा। मुतनब्बा का शेर पढ़ाने के दौरान, मतलब मिस्टर रज़ा मुतनब्बा की शेर पढ़ रहे थे और शेर पढ़ने के दौरान इतना ज़्यादा गलती किए कि मौलवी साहब का दिमाग ख़राब हो गया। मौलवी साहब बोल दिए मिस्टर रज़ा को कि देखो कल से तुम यहाँ पढ़ने के लिए मत आना, तुम जाकर सबसे पहले बेसिक क्लास लो उर्दू की, उर्दू की जो बेसिक चीज़ें हैं वो सीखो, तब मेरे पास आना पढ़ाई करने के लिए। ठीक, तो मुतनब्बी की शेर, मुतनब्बा का शेर पढ़ते हुए जो है ना मिस्टर रज़ा की छुट्टी हो गई, मौलवी साहब अपने यहाँ से निकाल दिए मिस्टर रज़ा को। ठीक, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 24 है कि फ़रहतुल्लाह बेग शेर ख्वानी में किस तरह की गलतियाँ किया करते थे।
ऑप्शन ए में है एराब की गलती, बी में है शेर को नश्र की तरह पढ़ देते थे, सी में है शेर की तरह पढ़ते थे और डी में है सुनते सुनने में गलती किया करते थे। मतलब फ़रहतुल्लाह बेग पढ़ने के दौरान, शेर पढ़ने के दौरान किस तरह की गलती किया करते थे? तो मैं आप लोगों को बता दूं, याद रखिएगा ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ़रहतुल्लाह बेग जो है ना, शेर पढ़ने के दौरान एराब की बहुत ज़्यादा गलती किया करते थे, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कितना बार पूछा जा चुका है। ठीक, आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है कि मियाँदानी शेर ख्वानी में किस तरह की गलतियाँ किया करते थे। फ़रहतुल्लाह बेग का तो मालूम चल गया कि ये शेर पढ़ने के दौरान एराब की गलती करते थे, यानी कि ज़बर ज़ेर पेश वगैरह की गलती कर दिया करते थे। लेकिन यहाँ पर अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि मियाँदानी जो है ना वो शेर पढ़ने के दौरान कौन सी गलती किया करते थे। देखिए ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए में है सुनने की, बी में है शेर को नसर की तरह पढ़ देते थे, सी में है एराब की गलती और डी में है कवायद की गलती। तो यहाँ पर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शेर को नसर की तरह पढ़ दिया करते थे। मियाँदानी जो है ना वो शेर पढ़ने के दौरान शेर को नसर की तरह, जैसे कि आम बोलचाल, जैसे कि हम लोग आम बातचीत करते हैं ना, उस तरह पढ़ दिया करते थे। तो ये मियाँदानी से गलती होती थी। ठीक, और लास्ट क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कि फरहत, फरहत यानी कि फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी के हिंदू कॉलेज के तलबा का नाम क्या था? तो उसका नाम था मिस्टर रज़ा, याद रखिएगा।
तो ये था चैप्टर वन का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट करा दी। अगर आप लोग चैप्टर वन नहीं पढ़े हैं तो जाकर पढ़ सकते हैं, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। इसी तरह चैप्टर टू का जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो आप लोग को मिलेगा, बस आप लोग को थोड़ा वेट करना है। ये आप लोग का चैप्टर वन समझ गए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।